ओम नारायण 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 नारायण। सभी मित्रों को राम राम। दोस्तों, अभी मैंने KRK का The Kashmir Files का Review देखा और देखकर मुझे गुस्सा नहीं आया, पर KRK पर दया आई कि उन्होंने कितनी अज्ञानता से उस, उनके उस वीडियो को बनाया हुआ है। आज भी लोग हमारे देश में किस प्रकार से प्रोपेगेंडा के शिकार हो जाते हैं, कुछ लेफ्टिस्ट लिबरल्स सोशल मीडिया पर कुछ ऐसे फेक फैक्ट्स फैला देते हैं, कुछ फेक बातें फैला देते हैं और उसको लेकर फिर KRK हो या और भी कैसे कई सारे हमारी आज की जनरेशन के कई सारे बच्चे जिन्हें इतिहास के बारे में कुछ पता होता नहीं है या जिन्होंने तो Kashmir Files Film देखी नहीं है पर बस मोदी विरोध करना है या फिर कुछ उनके कुछ पूर्वाग्रह से भरी हुई कुछ उनके विचार होते हैं, उस कारण से ऐसे कुछ प्रोपेगेंडा से भरी हुई बातें सोशल मीडिया पर पढ़कर वो अपना एक माइंडसेट बना लेते हैं और KRK ऐसे ही एक प्रोपेगेंडा के शिकार हुए हैं, ऐसा मुझे लगता है। मुझे उन पर सच में दया आई <laughs> जिस प्रकार से उन्होंने वो वीडियो बनाया है The Kashmir Files के ऊपर, मुझे सच में दया आई। सबसे पहली बात तो KRK ने खुद कहा है कि उन्होंने The Kashmir Files को देखा नहीं, वो दुबई में है और वहाँ पर Film लगी हुई नहीं है। तो भाई जब आपने Film देखी ही नहीं है तो बिना देखे आप Film का विरोध कर रहे हैं, ये अपने आप में ही एक बहुत हास्यास्पद बात है। और दूसरा, जो भी उन्होंने उस वीडियो में कहा है वो बातें इतनी हास्यास्पद है, इतनी बचकानी है, इतनी चाइल्डिश है कि जिसका कोई अंत ही नहीं है। सबसे पहले तो उन्होंने कश्मीर पंडित अग्निशेखर जी का एक पुराना वीडियो जो लेफ्टिस्टों ने अभी काफ़ी सोशल मीडिया पर वायरल किया है, काट छाट किया हुआ एक पुराना वीडियो, तो उस पर मैं आगे बताऊंगा। स्वयं अग्निशेखर जी ने अभी कल ही सोशल मीडिया पर आकर इस पूरे प्रोपेगेंडा को लेफ्टिस्टों के ध्वस्त किया है, तो वो मैं आपको आपको आगे दिखाऊंगा। इसके बाद में KRK ने कहा कि भाई उस समय तो वीपी सिंह की सरकार थी जिसको बीजेपी का समर्थन था और जो भी लेफ्टिस्ट कुछ प्रोपेगेंडा फैलाते हैं आतंकवाद को वाइट वॉश करने के लिए या फिर आतंकवादियों को साइड में करके दूसरा ही कुछ प्रोपेगेंडा चलाने के लिए लेफ्टिस्ट जो भी करते हैं वही सब बताई है KRK ने। और मुझे बड़ी दया आई KRK ने वो सब ऐसे प्रोपेगेंडा से भरी हुई बातें अपने वीडियो के माध्यम से बताई। इसके बाद में आगे KRK का उस वीडियो में कहना था कि भाई मोदी जी ने कई सारी गुजरात के 2002 के दंगों पर आधारित फिल्मों को बनने नहीं दिया, रिलीज नहीं होने दिया। चलिए इन सब विषयों पर एक एक करके हम बात करते हैं। सबसे पहली बात, अग्निशेखर जी का जो एक लेफ्टिस्टों के द्वारा वायरल किया गया, काट छाट किया हुआ जो वीडियो KRK ने दिखाया है अपने वीडियो में, तो उन्हीं अग्निशेखर जी का अभी कल ही उनका आया हुआ वीडियो आप देखिए।
मैं अग्निशेखर, देश में अंतिम सांसें गिन रही कांग्रेस के नेता दिग्विजय सिंह की हालत, उनकी छटपटाहट पर तरस खाता हूं। वे इस कदर घबराए और तिलमिलाए हुए हैं The Kashmir Files की अपार लोकप्रियता से कि उन्होंने खिसियानी बिल्ली खंबा नोचे वाली कहावत को चरितार्थ किया है। आज उन्होंने मेरा एक साल पुराना एक वीडियो जारी किया है जिसका दूर दूर तक Film की लोकप्रियता या कश्मीरी पंडितों का भाजपा के प्रति जो प्यार है, सहानुभूति है, समर्थन है, उसके साथ कोई दूर दूर तक का संबंध नहीं है। वो अलग इश्यू है। वो कश्मीरी पंडितों के मसलों को लेकर के हमारा, हमारी प्रतिक्रिया थी। उसमें आंकड़े कुछ त्रुटिपूर्ण थे जो माननीय गृह मंत्री ने फिर ठीक किए, लेकिन उस वीडियो को इस्तेमाल करके Vivek Agnihotri की Film जिसके साथ बच्चा बच्चा खड़ा है, हर एक कश्मीरी पंडित उनके समर्थन में, हम समर्थन करते हैं और बिल्कुल गर्व करते हैं कि कोई माई का लाल और कोई एक व्यक्ति ऐसा निकला साहस करके जिसने ये Film बनाई और कश्मीरी पंडितों के जेनोसाइड और उसको जुटलाने की तमाम कुत्सित हरकतों को बेपर्दा कर दिया। दिग्विजय सिंह जी, शर्म करो, शर्म करो। इस तरह खिसियानी बिल्ली की तरह खंबा नोचने से कुछ नहीं होगा। लोग समझते हैं कि कश्मीरी पंडितों का रुझान और बहुत कृतज्ञ और आभारी हैं Vivek Agnihotri के। वे आभारी हैं वर्तमान सरकार के उस कदम के जिसने 370 उठाया, हटाया, और आप वही नेता हैं जिन्होंने झूठ कहा था कि 370 के अंतर्गत कश्मीरी पंडितों को रिजर्वेशंस मिलती थी। हम क्या करें, हंसी भी नहीं आती आपकी समझ पर। हम इसके ये दुर्भाग्यपूर्ण है और हम भर्त्सना करते हैं आपकी चालों की। हम इस The Kashmir Files Film के साथ हैं, Vivek Agnihotri के साथ हैं, बच्चा बच्चा साथ है, अग्निशेखर साथ है, मैं साथ रहा भी हूं। शर्म करो।
आ, एक बात हम अगले विषय पर पढ़े उससे पहले, अभी कश्मीरी हिंदुओं के लिए आ, अभी जो वर्तमान सरकार है, मोदी सरकार है, उन्होंने क्या-क्या किया है वो एक बार निर्मला सीतारमन जी से आप स्वयं सुनिए।
And being taken there, what the rest of the Valmikis in this country had been given by Dr. Ambedkar, who gave the constitution with that sensitivity, did not get those rights, which rest of the country's Valmikis got, but not in J&K. So I'm very grateful to Honorable Member Nagar who raised it, saying, मिलेगा, उनका हक मिलेगा, जरूर मिल रही है अभी। 370 हटाने के बाद मिल रही है उनको। Removal of 370 has enabled that that which Dr. Ambedkar has given for the rest of the country for the scheduled caste and scheduled tribes is now available for them, not when Article 370 was in prevalence. Repeatedly, a lot of members are with a sense of mocking in their tone, say, oh, is, is country ka ek nishan, ek. Yes, it was a nara, it was a slogan with a lot of feeling. This country cannot have two, uh, symbols, two prime ministers and two constitution. When we have a constitution which we respect, we revere. And every time we know the kind of people who have given that constitution to us. And we all respectfully raise the name of Dr. Ambedkar. So if Doc-, Dr. Ambedkar's given constitution is so valuable for the rest of the country, it's not valuable to J&K. And there are several members who ask us the question.
But not a voice was raised. Hare, why not Article 370, which is not allowing us to take uh, Dr. Ambedkar ji given constitution to J&K? Why are we not being allowed to take? वो आवाज कभी सुनने में नहीं आया। अभी हटने के बाद पूछ रहे हैं क्यों हटाना था क्या? बिल्कुल हटाना था। Removal was necessary. It was delayed. It was delayed, and I'm grateful as per the repeated manifesto promise of Bharatiya Janata Party, we have fulfilled that promise given to the people of this country. 1990, January 19th, वो तारीख अगर मैं ठीक याद कर रही हूं, हर साल दुख के साथ हम सब बात करते हैं, लोग इतने भयभीति से बाहर आए, उनके लिए क्या आपने क्या वायदा दिया मगर क्या किया आपने, प्रश्न सब लोग पूछे थे। I'll just give you the specific details. 1025 transit accommodations have already been completed for Kashmiri Hindus, Pandits in Kashmir itself, in the valley. 1,488 units are at different stages of construction and work on 2,744 units have already been initiated. 4,678 posts of Kashmiri Pandits filled in Kashmir Valley itself. भर्ती किया गया है। 4,678 लोगों को भर्ती, जॉब्स में भर्ती किया गया। Cash assistance and food grains are also provided as relief to such people who have been filled in the, uh, in these uh, units for uh, accommodations and in transit accommodation. So, Kashmiri Hindus, Kashmiri Pandits के ऊपर प्रश्न पूछने वाले सबको हम वादा पूरा करते हैं। उस प्रोसेस को मैंने आपके सामने रखा हूं। ज़रूर हमारे प्रॉमिस को हम पूरे करेंगे।
अब इसके बाद आते हैं हम अगले विषय पर। इसके बाद KRK ने अपने वीडियो में वही बात कही है जो लेफ्टिस्ट हमेशा से ही प्रोपेगेंडा फैलाने के लिए कहते हैं कि भाई उस समय तो वीपी सिंह की सरकार थी जिसको बीजेपी का समर्थन था, जगमोहन जी उस समय वहाँ के गवर्नर थे जम्मू एंड कश्मीर के। यही सब बातें जो पूरी तरीके से गलत तथ्यों पर आधारित जो बातें वो स्प्रेड करते हैं, वही KRK ने भी कही है। इस पर मैंने पूरा अलग से वीडियो बनाया था अभी तीन दिन पहले ही, क्योंकि मुझे पता था कि भाई जब Film को Facts के आधार पर काउंटर नहीं कर सकते हैं तो लेफ्टिस्ट इसी प्रकार से प्रोपेगेंडा फैलाते हैं। तो अभी मैं एक जो उस वीडियो में मैंने जो Facts Facts बताए थे वो मैं यहाँ पर आपको फिर से पढ़कर बताना चाहता हूँ। राजीव गांधी देश के प्रधानमंत्री रहे 31 अक्टूबर उन्नीस सौ चौरासी से 2 दिसंबर उन्नीस सौ उन्नबे तक। भाजपा नेता टीकालाल टपलू जिनकी हत्या से कश्मीर नरसंहार की शुरुआत होती है, उनकी घर में घुसकर हत्या हुई 14 सितंबर उन्नीस सौ उन्नबे को। यानी जब टीकालाल जी को मारा गया तब राजीव गांधी देश के प्रधानमंत्री थे।
टीकालाल टपलू जी की हत्या के बाद चार नवंबर चार नवंबर उन्नीस को जम्मू कश्मीर के हाईकोर्ट के जज नीलकंठ गज्जू जी को घर में घुसकर मार दिया गया। तब राजीव गांधी प्रधानमंत्री थे। नीलकंठ गज्जू जी ने मकबूल भट्ट को फांसी की सजा दी थी।
I'll come towards the end again to you, Anmol. Uh, you know, I have a long list of Kashmiri Pandits who've been brutally killed by Yasin Malik, Bitta Karate and the JKLF. You know, the list includes your grandfather, Justice Neelkanth Ganju, Advocate Premnath Bhatt, T.K. Razdan, P.N. Handoo, Avtar Krishan Raina, and so many more, Satish Tikku and several others. Anmol, what's your appeal to the government? 30 years, yes, I know. Many of, uh, you know, people do not want to even recollect that gory memory, that gory day. But what's your appeal to the government? What's your expectation?
So there are two or three things I want to highlight, uh, Aditya. First is that, uh, you know, Sushil spoke about we being civilized people and therefore having a certain code to which we should abide by. But I think in this particular case, because the government of India has so much to atone for by the way of sins they've committed on, uh, on the kin of martyrs, uh, by the way they've displayed their complete amnesia to the sufferings of Kashmiri Pandit people. Uh, a quick trial, I think this is an open and shut case. Uh, the killer has uh, confessed to the crime on TV. A public hanging in this case, which normally is not the case uh, for civilized countries, for the likes of Yasin Malik after a quick trial, won't be asking for too much. Uh, I think that is the least that the government can do. Uh, by that, you know, I think we are able to atone for the sins, because who can forget that this nation had to undergo the shameful spectacle of this killer being hugged by the previous Prime Minister, Dr. Manmohan Singh. Uh, I know that we expected more from Modi government. They've made some right steps. We hope the movement would have been faster, but uh, we have no other option but to hope and pray that this government comes back and pursues this course of justice going forward. Uh, we are just making some amendments to the horrific distortion of policy that we have seen in Kashmir. Uh, I think, uh, you know, separatism, uh, militants, being anti-national across walks of life has been rewarded, and people who stood up for the nation, who represented the idea of India in fairly hostile circumstances, uh, it's, it's them who have had to be at the receiving end of the state. I think these distortions are set right. Uh, there is some start which has been made. Uh,
Killed the judge who tried and passed the death sentence on the JKLF leader, Maqbool Bhatt. Yes. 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 Yes.
इसके अलावा 1986 में कश्मीर में दंगे हुए थे, जिसमें सैकड़ों सैकड़ों कश्मीरी हिंदुओं का कत्लेआम हुआ था, नरसंहार हुआ था 1986 में। उस समय भी राजीव गांधी सरकार ही थी। तो पूर्ण बहुमत लेकर सत्ता में बैठे राजीव गांधी ने क्या इन हत्याओं पर इस्तीफा दिया था? कुछ उस समय कार्रवाई की थी? क्या आपने किसी एक भी सेक्युलर आदमी का पोस्ट कांग्रेस राजीव गांधी के खिलाफ देखा, जो भाजपा को जबरदस्ती इसका जिम्मेदार ठहराकर अपना पीछा छुड़ाने में लगे हैं? वीपी सिंह देश के प्रधानमंत्री बने 2 दिसंबर उन्नीस को।
और हिंदू कश्मीर छोड़कर भागे 19 जनवरी 1990 को, यानी ठीक एक महीने पहले वीपी सिंह सरकार बनी थी। और उसमें भी बीजेपी ने, बीजेपी डायरेक्टली सत्ता में इन्वॉल्व नहीं थी वीपी सिंह सरकार के, बाहर से समर्थन दिया हुआ था। तो डायरेक्टली बीजेपी का तो कोई ऐसा पावर पावर में बीजेपी उस समय नहीं थी। पहली बार बीजेपी सरकार जो भारत में बनी वो अटल जी की सरकार थी, जो 1999 में बनी, और वो भी पूर्ण बहुमत की सरकार नहीं थी। यानी उस समय अटल जी चाहकर भी कई सारी बातें नहीं कर सकते थे, क्योंकि वो उस समय उनकी भी पूर्ण बहुमत की सरकार नहीं थी। और दोस्तों, मैंने सोशल मीडिया पर कुछ ऐसे भी तर्क पढ़े जिसमें लिबरल्स ने यह कहा था कि भाई फिर बीजेपी ने तुरंत अपना समर्थन क्यों नहीं हटा लिया वीपी सिंह सरकार से। देखिए, जम्मू कश्मीर में 18 तारीख को ही फारूक अब्दुल्ला ने रिजाइन कर दिया था, कश्मीर को अनाथ छोड़ दिया था। वहां पर जो गवर्नर गए थे वे अभी पूरी तरीके से उन्होंने चार्ज अपने हाथ में लिया भी नहीं था। और फिर ऐसी स्थिति में जम्मू कश्मीर में कोई सरकार नहीं है, ऐसी स्थिति में क्या फिर केंद्र की सरकार को भी गिरा देना कहाँ तक उचित रहता? मतलब ये क्या देश में पूरी एक अराजकता की स्थिति चाहते थे? और आ, सच्ची बात और जो रियलिटी है वो ये है कि बीजेपी ने आ, कुछ ही समय के बाद में, कुछ महीनों के बाद में अपना समर्थन हटा लिया था। तो वीपी सिंह देश के प्रधानमंत्री बने 2 दिसंबर 1990 को, हिंदू कश्मीर छोड़कर भागे 19 जनवरी 1990 को। यानी जो कुछ हुआ उसके लिए सिर्फ एक महीने पुरानी सरकार और उस सरकार को बाहर से समर्थन देने वाली भाजपा जिम्मेदार है, और जो पांच साल पूर्ण बहुमत से राज करके चले गए वो पाक साफ है। जगमोहन जी जम्मू और कश्मीर के दो बार गवर्नर रहे। पहली बार राजीव गांधी के समय 26 अप्रैल उन्नीस सौ चौरासी से लेकर के 11 जुलाई उन्नीस सौ उन्नबे तक वे गवर्नर थे। उन्नीस सौ सतासी में नेशनल कॉन्फ्रेंस और कांग्रेस मिलकर चुनाव जीती उन्नीस सौ सतासी में, और फारूक अब्दुल्ला सीएम बने। इसके बाद फिर जनवरी 1990 में वीपी सिंह सरकार ने जगमोहन जी को फिर से जम्मू एंड कश्मीर का गवर्नर नियुक्त किया। जनवरी 1990 में दोबारा जगमोहन जी जम्मू एंड कश्मीर के गवर्नर बने। जिस दिन कश्मीरी हिंदुओं का जेनोसाइड हुआ 19 जनवरी 1990, उससे ठीक एक दिन पहले फारूक अब्दुल्ला ने रिजाइन कर दिया था। यानी जनवरी 1990 में वीपी सिंह सरकार ने जगमोहन जी को दोबारा से गवर्नर नियुक्त अवश्य किया था, पर वे आकर चार्ज संभालते पूरा उससे पहले ही फारूक अब्दुल्ला ने 18 जनवरी को रिजाइन कर दिया था। और उसके ठीक एक दिन के बाद में ये जो अनाथ कश्मीर था, जहां पर सीएम ने अभी अभी रिजाइन किया हुआ है, गवर्नर भी अभी अभी नए नियुक्त हुए हैं, जो उन्होंने अभी पूरा चार्ज भी नहीं संभाला हुआ। दूसरी तरफ देश में बिल्कुल अभी एक नई अस्थिर सरकार बनी हुई है जिसके पास कोई पूर्ण बहुमत नहीं है, उसका कोई पूरा कंट्रोल भी जम्मू एंड कश्मीर पर था, नहीं था। उन्होंने कोई राष्ट्रपति शासन वहां पर लगाया हुआ नहीं था। एक दिन पहले ही फारूक अब्दुल्ला ने कश्मीर को ऐसे अनाज छोड़कर रिजाइन कर दिया और उसके दूसरे ही दिन आतंकवादियों ने इस प्रकार से कश्मीरी हिंदुओं का नरसंहार किया, जेनोसाइड किया। पाँच लाख कश्मीरी हिंदुओं को अपना घर, बार, संपत्ति, ज़मीन सब कुछ छोड़कर वहाँ से जाना पड़ा। और इसके लिए देखिए लेफ्टिस्ट किस प्रकार से पूरा फेक प्रोपेगेंडा स्प्रेड करते हैं। और इवन राहुल पंडिता जी, जिन्हें लेफ्टिस्ट लिबरल्स काफ़ी पसंद करते हैं, वे स्वयं कश्मीरी पंडित हैं पर फिर भी लेफ्टिस्ट लिबरल्स उन्हें काफ़ी पसंद करते हैं। शिकारा Film की कहानी के भी वे सहायक लेखक भी थे। आ, ऐसे राहुल पंडिता जो Vivek Agnihotri जी पर काफ़ी तंज कसते थे Kashmir Files Film को लेकर, और Vivek Agnihotri जी ने उन्हें एक ट्वीट में लेफ्टिस्ट करके भी संबोधित किया था। ऐसे जो राहुल पंडिता है उन्होंने स्वयं जगमोहन जी के बारे में क्या कहा हुआ है वो अभी आप उनके Twitter पर जाकर देख सकते हैं। और सबसे महत्वपूर्ण बात, उस समय कश्मीर में धारा 370 थी, तो उनके उस राज्य के अपने कुछ अलग अधिकार थे, संविधान पूरी तरीके से वहाँ पर लागू नहीं था। तो ये सब बातें जब वहाँ पर थी, ये जो आतंकवाद की इतनी भयानक समस्या है, उन सब बातों पर चर्चा करना छोड़कर कांग्रेस या लेफ्टिस्ट देखिए किस प्रकार से पूरा यंग जनरेशन को, युवाओं को किस प्रकार से ब्रेन वॉश करने का काम करते हैं। और दोस्तों सबसे महत्वपूर्ण बात, 1990 में जो कश्मीरी हिंदुओं का जेनोसाइड हुआ वो कोई पहला जेनोसाइड नहीं था। सन 1300 से लेकर के अभी तक का ये कश्मीरी हिंदुओं का सातवां जेनोसाइड था। सन 1300 में जब मीर शमसुद्दीन मोहम्मद एराकी ने भारत पर आक्रमण किया, उस समय उसने किस प्रकार से लाखों लाखों कश्मीरी हिंदुओं का जेनोसाइड किया, ये खुद एराकी के बेटे ने इतिहास में उसकी पुस्तक में लिखा हुआ है, जिसका पूरा संदर्भ भी Film के अंदर दिया गया है। अभी भी अगर कोई चाहे तो वो पढ़ सकता है। उस समय कौन गवर्नर था, कौन, मतलब ये मैं लेफ्टिस्ट और लेफ्टिस्ट और लिबरल्स का आप माइंडसेट देखिए, वे आतंकवाद पर बात नहीं करेंगे, आतंकवाद की समस्या पर बात नहीं करेंगे, कट्टरपंथी मानसिकता पर बात नहीं करेंगे, पर इन्हें टारगेट करना है बीजेपी या फिर आ, आ, भाई गवर्नर कौन था, जिन जिन बातों का वैसे भी कोई तथ्यात्मक रूप से भी कोई मतलब नहीं बनता है, पर मुख्य मुद्दा जो आतंकवाद है उसको ये पूरी तरीके से साइड कर देते हैं, इग्नोर कर देते हैं, उस उस पर तो इन्हें बात करनी नहीं है। इसके बाद आगे वीडियो में KRK ने गुजरात के 2002 के दंगों पर बनी फिल्मों का उल्लेख किया है और कहा कि मोदी जी ने उन फिल्मों को गुजरात में रिलीज नहीं होने दिया था। अब देखिए, सबसे पहली बात तो KRK ने खुद ही बता दिया कि गुजरात के 2002 के दंगों पर आज तक बॉलीवुड ने कितनी सारी फिल्में बनाई हुई है। इवन KRK ने तो उल्टा कम उदाहरण दिए, हम और भी कुछ उदाहरण दे सकते हैं कुछ फिल्मों के, कुछ वेब सीरीज़ के, जैसे कि काय पोचे का आप उदाहरण ले लीजिए, या फिर हाल ही में कुछ ऐसी वेब सीरीज़ भी आई है जिनमें गुजरात के 2002 के दंगों का दंगों का उल्लेख हमें देखने को मिलता है। तो सबसे पहले तो मैं KRK से पूछना चाहूँगा कि क्या इनमें से किसी एक Film में भी, किसी एक में भी जो उनसठ हिंदुओं को जिंदा जलाया गया था ट्रेन में, जिनमें महिलाएं और बच्चे भी थे, क्या उसका उल्लेख इनमें से किसी एक Film में भी किया गया है?
अब जब उनसठ हिंदुओं को ट्रेन में जिंदा जलाया गया था, उसके बाद में जो दुखद दंगे हुए, उनमें हिंदू और मुस्लिम दोनों की ही मृत्यु हुई थी, जो कि बहुत बहुत दुखद है। पर क्या उनमें से किसी एक फिल्म में भी जो उनसठ हिंदुओं को जिंदा जलाया गया था, क्या उसका उल्लेख मिलता है हमें? क्या उसका उल्लेख किया गया है? तो क्या उन फिल्मों को हमें वन साइडेड नहीं कहना चाहिए? जैसे कि अभी The Kashmir Files को सोशल मीडिया पर कई सारे लोग वन साइडेड कह रहे हैं। हालांकि The Kashmir Files में अंत में दर्शन कुमार के कैरेक्टर ने जो स्पीच दिया है ना, उसमें वो कहता है कि आतंकवादियों ने जो मॉडरेट मुस्लिम्स थे ना, उनकी भी हत्या की थी। ये उल्लेख The Kashmir Files में है। पर आपने जिन फिल्मों का उदाहरण दिया या और भी जो कुछ फिल्में गुजरात के 2002 के दंगों पर बनी हुई है, क्या उनमें जो उनसठ हिंदुओं को जिंदा जलाया गया था, क्या उसका उल्लेख उनमें हमें देखने को मिलता है? और दूसरी बात, आप दंगों की तुलना जेनोसाइड से नहीं कर सकते हैं। सबसे पहले दंगों और जेनोसाइड में क्या फ़र्क होता है, ये आपको समझने की आवश्यकता है। कश्मीरी हिंदुओं का जेनोसाइड हुआ था, उन्हें उनकी फेथ के कारण, उनकी श्रद्धा के कारण, उनकी आस्था के कारण पाँच लाख कश्मीरी हिंदुओं को मार मार कर उन्हें भगाया गया था। कई सारी बहन बेटियों के साथ में सामूहिक बलात्कार हुए थे। पिता के सामने उसकी बेटी के साथ, पत्नी के साथ एक साथ में सामूहिक बलात्कार हुए थे। निर्मला सीतारमन जी ने संसद में इसका उल्लेख किया है और ये कोई एक दो घटनाएं नहीं है, ऐसे सैकड़ों नहीं हजारों हजारों घटनाएं हैं। पाँच लाख लोग, पाँच लाख से भी ज़्यादा लोग ऐसे ही ऐसे ही मन में आ गए और वो अपना सब कुछ, ज़मीन, घर, संपत्ति सब कुछ छोड़कर ऐसे ही नहीं भाग जाते हैं। कुछ दो चार लोगों की हत्या हुई इस कारण से। कश्मीरी हिंदुओं का कल्चरल जेनोसाइड हुआ था। तो आप कल्चरल जेनोसाइड की तुलना दंगों के साथ नहीं कर सकते हैं। इसके अलावा KRK का ये कहना था कि भाई मोदी जी ने गुजरात के 2002 के दंगों पर आधारित जो फिल्में हैं उन्हें गुजरात में रिलीज़ नहीं होने दिया था। आ, सबसे पहली बात तो देखिए, अगर हम 2014 के बाद में देखें, आज मोदी सरकार है देश में, 2014 के बाद में देश में सबसे ज़्यादा प्रोपेगेंडा फिल्में बनी है, सबसे ज़्यादा कम्युनिस्ट आइडियोलॉजी वाली फिल्में बनी है, जिनमें आतंकवाद को तक जस्टिफाई किया गया है। नक्सलियों को ग्लोरीफाई करने वाली कई सारी फिल्में, वेब सीरीज हमने हाल ही के समय में आई हुई देखी है देश में। मैंने ऐसी भी फिल्में देखी हुई है जिसमें कर्ण नाम के पात्र के द्वारा भगवान श्री कृष्ण के नाम के पात्र की हत्या को दिखाया है और उसे सेलिब्रेट किया है, मेटाफोर, सिंबॉलिक वे में। और भाई मैं बताने लग जाऊंगा तो नेटफ्लिक्स इंडिया का कंटेंट अगर एक एक में उठाकर बताने लग जाऊं तो कितना सारा ऐसा हिंदूफोबिक कंटेंट हमें देखने को मिला है। कितनी सारी ऐसी फिल्में हैं जिनमें भगवा झंडा हाथ में लिए हुए कैरेक्टर्स को पूरी तरीके से इतना निगेटिव दिखाया है, इतना निगेटिव कि भाई आतंकवादियों को तक इतना निगेटिव बॉलीवुड के फिल्म मेकर्स नहीं दिखाते हैं। एक तरफ वो आतंकवाद को जस्टिफाई करेंगे, पर जो भगवा ध्वज अपने हाथ में पकड़ते हैं या अपनी संस्कृति पर गर्व करते हैं, ऐसे कैरेक्टर्स को इसी बॉलीवुड ने कैसे प्रेजेंट किया है वो हम सभी जानते हैं। या लैला जैसी वेब सीरीज का आप उदाहरण ले लीजिए नेटफ्लिक्स इंडिया की, कितना सारा प्रोपेगेंडा कंटेंट बना है। क्या इनमें से किसी एक को भी, किसी एक को भी, एक को भी बैन किया गया? <laughs> मुझे तो नहीं याद है भाई। उल्टा सबसे ज़्यादा प्रोपेगेंडा कंटेंट जितना मैंने देखा है 2014 के बाद में ही बना है। भाई वो कंटेंट को छोड़ दो आप, वो तो चलो फिक्शनल वगैरह, वो भी मनगढ़ंत कहानियाँ लेखक लिखते हैं। रियल लाइफ में कई सारे स्टैंड अप कॉमेडियंस ऐसे हैं, कई सारे social media so called influencers ऐसे हैं जिन्होंने मोदी जी को गालियाँ दे देकर, मोदी जी को गालियाँ दे देकर अपना करियर बनाया है। <laughs> फिर भी अगर कोई कहे कि भाई मोदी जी फासिस्ट है, भाई अभी मोदी जी ने जिस संबोधन की उल्लेख KRK ने किया, उसी संबोधन में मोदी जी ने कहा है कि भाई आप अगर The Kashmir Files के नैरेटिव से एग्री नहीं करते हैं तो आप अपने नैरेटिव वाली फिल्में बनाइए, आप अपना दूसरा पॉइंट ऑफ व्यू रखने वाली फिल्में बनाइए, किसने रोका है आपको? ये कहा ना। तो बॉलीवुड तो बना ही रहा है और बनाए, जोर शोर से बनाए, किसने मना किया है? पर पास्ट में कुछ दो चार फिल्मों के आपने नाम बता दिए कि भाई उनको रिलीज़ नहीं होने दिया था वगैरह वगैरह, ये जो सिलेक्टिव बातें आपने कही है, भाई मैं ऐसी और भी कई सारी फिल्मों के उदाहरण आपको दे सकता हूँ <laughs> जिनको बैन किया गया था 2014 से पहले। द विंची कोड से लेकर के सिन नाम की एक फिल्म आई थी जिसे एक पादरी को मतलब सेक्सुअल रिलेशनशिप में वगैरह दिखाया था, तो उसको तक बैन कर दिया गया था। द विंची कोड को कई सारे राज्यों में बैन कर दिया गया था। और आंधी नाम की जो फिल्म आई थी उस समय तो उसके साथ उसके तो ओरिजिनल प्रिंट को ही पूरा जला जला दिया गया था। किशोर कुमार जी के गानों को, मतलब अगर मैं भाई बताने लग जाऊंगा ना तो भाई समय कम पड़ जाएगा। आकाशवाणी पर तो भाई राम जी के भजन, मैंने वो वीडियो भी हमारे एक वीडियो में दिखाया हुआ है कि प्रभु श्री रामचंद्र जी का जन्म अयोध्या में हुआ था, ऐसा ऐसे उल्लेख का एक भजन आकाशवाणी पर एक गायिका गाने वो गाने के लिए गई थी, तो उनको गाने से ही मना कर दिया था कि भाई आप ये उल्लेख नहीं कर सकते। तो क्या क्या बैन हुआ है, क्या क्या नहीं हुआ है, इसके अगर इतिहास में हम जाएंगे ना तो बहुत सारी बातें बताई जा सकती है। अभी जो वर्तमान में हम देख रहे हैं 2014 के बाद में आज मोदी सरकार है, और मैं इतना विश्वास से कह सकता हूँ कि भाई सबसे ज़्यादा प्रोपेगेंडा वाला कंटेंट, सबसे ज़्यादा हिंदू फोबिक कंटेंट 2014 के बाद में ही रिलीज़ हुआ है। तो अंत में मैं KRK को यही कहूँगा कि आपको अपना ज्ञान बढ़ाने की आवश्यकता है। आपने जो बातें कही है वो मुझे तो कम से कम हास्यास्पद लगी। बाकी दोस्तों आपके इस पूरे विषय पर क्या विचार है मुझे आप नीचे कमेंट में अवश्य बताना। ये वीडियो देखने के लिए आप सभी मित्रों का बहुत बहुत धन्यवाद। जय श्री राम, वंदे मातरम।